हर इंसान अपने जीवन में एक बार कहीं ऐसी जगह घूमने की योजना ज़रूर बनाता है जहां ऊंची-ऊंची पहाड़ी हो, दूर-दूर तक बर्फ़ की चादर बिछी हो और आसमान से भी बर्फ़ गिरती हो। क्या खूबसूरत अनुभव होगा। लेकिन वहां जाने से पहले क्या आप इस बात का पता नहीं लगाना चाहेंगे कि आसमान से बर्फ़ क्यों गिरती है? तो आइए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आसमान से बर्फ़ कैसे गिरता है, यह बर्फ़ सिर्फ पहाड़ों पर ही क्यों गिरता है, बर्फ़ का रंग सफ़ेद क्यों होता है और ओले और बर्फ़ में क्या अंतर होता है। दोस्तों, आप इसी तरह की मज़ेदार वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच जाए। आपको पता होगा कि धरती पर जल एक लगातार चक्र में चलता रहता है। सूरज की गर्मी और हवा की वजह से नदी, तालाब और समंदर का पानी भाप बनकर उड़ जाता है और वातावरण में पहुंच जाता है। जब इस तरह के बहुत सारे कण इकट्ठे हो जाते हैं तब ये बादल बन जाते हैं और जैसा कि हमने स्कूल में पढ़ा है कि जब ये बादल आपस में टकराते हैं तब बारिश होती है। लेकिन कई बार ये बादल वायुमंडल में और ज़्यादा ऊपर चले जाते हैं, वहाँ का तापमान बहुत कम होता है। बादल का तापमान फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे होने की वजह से बादलों में मौजूद वाटर वेपर्स छोटे-छोटे स्नोफ्लेक्स में बदल जाते हैं। अब हवा इन स्नोफ्लेक्स का भार सहन नहीं कर पाती है और ये बर्फ़ के रूप में नीचे गिरने लगते हैं। जब वे गिरते हैं तो ये एक दूसरे से टकरा कर जुड़ने लगते हैं और इस तरह इनका आकार बड़ा होने लगता है। बादलों से बर्फ़ के गिरने की इस प्रक्रिया को snowfall यानी बर्फबारी कहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि बर्फबारी पहाड़ी इलाकों में ही क्यों होती है, तो मैं आपको बता दूं कि पहाड़ी इलाके काफ़ी ऊंचाई पर होते हैं और वहां का तापमान भी बहुत कम होता है। इसलिए जब वहां पर बर्फ़ गिरती है तो ऊंचाई अधिक होने की वजह से वह ज़्यादा देर तक हवा के संपर्क में नहीं रह पाती है, अतः हवा के साथ उसका घर्षण भी बहुत कम होता है। और जब बर्फ़ नीचे गिरती है तो पहले से ही वहाँ का वातावरण ठंडा होता है, इस प्रकार वह बर्फ़ नहीं पिघलती है और बर्फ़ के रूप में ही धरती पर गिर जाती है। और आपको तो पता ही होगा कि ठंडी के मौसम में बर्फ़बारी ज़्यादा होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि कभी-कभी बारिश के साथ बर्फ़ के टुकड़े कैसे गिरने लगते हैं। आपको बता दें कि बादलों में बारिश की बूंदें बर्फ़ के टुकड़ों के रूप में होती है। जब ये टुकड़े भारी होकर नीचे गिरने लगते हैं तो वे हवा के घर्षण के कारण गर्म होकर पिघल जाते हैं और बारिश की बूंदों के रूप में धरती पर गिरते हैं। लेकिन बादलों में बनने वाले बर्फ़ के टुकड़े कभी-कभी इतने बड़े हो जाते हैं कि धरती तक आते-आते ये पिघल नहीं पाते और बर्फ़ ही बने रह जाते हैं और बारिश की बूंदों के साथ बर्फ़ के टुकड़े भी गिरने लगते हैं। इसे हम hailstorm यानी ओले का गिरना कहते हैं।
अब आप सोच सकते हैं कि बर्फ़ का रंग सफ़ेद होता है, लेकिन पानी का तो कोई रंग ही नहीं होता। किसी भी चीज़ का कलर कैसे डिसाइड होता है, इसके लिए मैंने एक वीडियो पहले ही बना रखी है। आप इस आई बटन पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं और मैंने डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी दे दी है, वहाँ भी जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दरअसल जब सूरज का प्रकाश पानी पर पड़ता है तो पानी सूरज के प्रकाश में उपस्थित सारे कलर को एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे पानी रंगहीन हो जाता है। लेकिन जब सूरज का प्रकाश बर्फ़ पर पड़ता है तो बर्फ़ में यह प्रॉपर्टी होती है कि वह सूरज के प्रकाश में से वाइट कलर के लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। इस प्रकार वाइट कलर का लाइट हमारी आंखों तक पहुंच जाता है और हमें बर्फ़ सफ़ेद दिखता है। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।